प्रिय बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है सब स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, हमने पाठ का वाचन कर लिया है। पाठ पाँच, मेरी कमाई का वाचन कर लिया है। शब्दार्थ और वाक्य बनाओ भी कर लिए हैं। तो आज हम करेंगे मौखिक प्रश्न और लिखित प्रश्न। तो चलिए करते हैं मौखिक प्रश्न। हमारा प्रश्न है, प्रश्न क, व्यापारी की क्या इच्छा थी? मैं अपना प्रश्न दोबारा दोहरा रही हूँ। व्यापारी की क्या इच्छा थी? उत्तर है, व्यापारी की इच्छा थी कि उसका पुत्र व्यापार संभाले क्योंकि वह बूढ़ा हो गया था। उत्तर दोबारा दोहरा रही हूँ। व्यापारी की इच्छा थी कि उसका पुत्र व्यापार संभाले क्योंकि वह बूढ़ा हो गया था। प्रश्न ख है, व्यापारी की इच्छा पूरी क्यों नहीं होती थी? प्रश्न दोहरा रही हूँ, व्यापारी की इच्छा पूरी क्यों नहीं होती थी? उत्तर है, व्यापारी की इच्छा पूरी नहीं होती थी क्योंकि उसका पुत्र आराम तलब और आलसी था। मेहनत करने का ना तो उसे अभ्यास था और ना ही उसकी इच्छा काम करने की होती थी। एक बार फिर से उत्तर दोहराती हुई, व्यापारी की इच्छा पूरी नहीं होती थी क्योंकि उसका पुत्र आराम तलब और आलसी था। मेहनत करने का ना तो उसे अभ्यास था और ना ही उसकी इच्छा काम करने की होती थी। प्रश्न ग है, व्यापारी ने अपने पुत्र को सबक देने के लिए क्या किया? व्यापारी ने अपने पुत्र को सबक देने के लिए क्या किया? उत्तर है, व्यापारी ने अपने पुत्र को सबक देने के लिए उसे बुलाया और कहा, बेटा जाओ और आज कुछ कमा कर लाओ, वरना रात को भोजन नहीं मिलेगा। उत्तर दोबारा दोहरा रही हूँ। व्यापारी ने अपने पुत्र को सबक देने के लिए उसे बुलाया और कहा, बेटा जाओ और आज कुछ कमा कर लाओ, वरना रात को भोजन नहीं मिलेगा। प्रश्न घ है, व्यापारी ने पुत्र को व्यापार कब सौंपा और क्यों? प्रश्न दोहरा रही हूँ, व्यापारी ने पुत्र को व्यापार कब सौंपा और क्यों? उत्तर है, व्यापारी ने पुत्र को व्यापार तब सौंपा जब वह मेहनत करना सीख गया और मेहनत करके पैसे कमाकर लाया।
दोहराते हुए, व्यापारी ने पुत्र को व्यापार तब सौंपा जब वह मेहनत करना सीख गया और मेहनत करके पैसे कमाकर लाया। तो चलिए बच्चों, हमारे मौखिक प्रश्न खत्म हुए। अब देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। चलिए बच्चों, हमारा अगला प्रश्न है, बोलकर पढ़ो। तो मैं ये शब्दों को बोलूँगी और आप इन शब्दों को ध्यानपूर्वक सुनना। बच्चों, इन शब्दों को ज़रा देखो और यह बताओ कि इनमें आपको एक समानता जो दिख रही है हर शब्द में, वो क्या है? जी हाँ, दो बिंदु जो आपको हर शब्द के अंत वर्ण के आगे लगे हुए दिख रहे हैं। ये हैं दो बिंदु जिन्हें हम विसर्ग कहते हैं और इनका प्रयोग संस्कृत के शब्दों में किया जाता है। बच्चों, जहाँ भी इनका प्रयोग किया जाता है वहाँ हम उच्चारण करते समय उस शब्द के अंत में ह, हल्की सी ह की आवाज़ निकालते हैं और यह केवल संस्कृत शब्दों में ही किया जाता है। और बच्चों, संस्कृत के कुछ शब्द हमारे हिंदी में भी प्रयोग किए जाते हैं। आपने कई बार ऐसे शब्द अपने पाठ पुस्तक पाठ्य पुस्तक में पढ़े होंगे। तो चलिए हम देखते हैं ऐसे शब्दों को जो संस्कृत के हैं और जिनके आगे विसर्ग लगा है और देखते हैं इनको कैसे बोला जाता है। ऐसे शब्दों को जो संस्कृत से हिंदी में लिए जाते हैं, ज्यों के त्यों वो हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम तत्सम शब्द बोलते हैं। एक बार दोबारा दोहरा देती हूँ, तत्सम शब्द ऐसे शब्द हैं जो ज्यों के त्यों संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। तो बच्चों, चलिए पढ़ते हैं विसर्ग वाले शब्द और ध्यान से सुनना कैसे अंत में विसर्ग दो बिंदु की जगह हम ह की आवाज निकालेंगे। प्रातः, प्रातः, अतः, अतः, अंततः, अंततः, वस्तुतः, वस्तुतः, शब्दशः, शब्दशः, स्वतः, स्वतः। तो बच्चों, ये थे हमारे विसर्ग वाले शब्द।